नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के जो बच्चे हैं, जो अपने रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, वो रिज़ल्ट का वेट करने के साथ साथ नए सेशन का भी इंतज़ार कर रहे हैं कि आपका नया सेशन कब से शुरू होगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। अभी बहुत सारे कोर्सेज का रिज़ल्ट आया है, बहुत सारे कोर्सेज का भी रिज़ल्ट नहीं आया है, वो बच्चे अभी अपने रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं। रिज़ल्ट में इतनी देरी क्यों हो रही है और नया सेशन कब से स्टार्ट होगा, इस पे आप सबका बहुत बड़ा सवाल है। इस सवाल के डाउट को इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करेंगे। और सबसे पहले अगर आप एक नए छात्र, मतलब अगर आप छात्र हैं विश्वविद्यालय के, पुराने ही छात्र होंगे, तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमारा एक नया प्लेटफॉर्म है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी एक्सप्रेस, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि अब सिर्फ इकलौता हमारा यही एक प्लेटफॉर्म है जिस पे हम आपको मिलेंगे, बाकी और किसी प्लेटफॉर्म से हमारा कोई मतलब नहीं है। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक है जो कमेंट बॉक्स में पिन है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे कि आपका रिजल्ट कब आउट होगा और आपका जो नया सेशन है वो कब से स्टार्ट होगा। देखिए, रिजल्ट की जहाँ तक बात है तो बीकॉम फर्स्ट ईयर के रिजल्ट के आने के बाद BCom third year, BCom second year और बीकॉम फर्स्ट ईयर के रिजल्ट के आने के बाद बीएससी फाइनल ईयर वाले बच्चों का रिजल्ट आएगा। रिजल्ट में इतना डिले हो रहा है, इसका कारण यही है कि अभी विश्वविद्यालय नॉन टीचिंग का वैकेंसी क्लियर करवा रही है, उसका एग्जाम ले रही है, साथ ही साथ यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम है एक से लेकर चार तक, साथ ही साथ विश्वविद्यालय में छुट्टियाँ भी हैं जो आ, समर वैकेशन है, ये सात तारीख को खत्म हो रहा है समर वेकेशन। इसके बाद रिजल्ट में तेजी आएगी। जो रिजल्ट इतने लंबे लंबे गैप पे आ, वो हो रहा है, आउट हो रहा है, वो रिजल्ट जो है बहुत जल्दी फिर आएगा जब यूनिवर्सिटी आपकी खुल जाएगी। लेकिन इसके बाद जो बीकॉम फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आने के बाद फिर बीएस बीएससी थर्ड ईयर के बच्चों का रिजल्ट आएगा। ये रिजल्ट उम्मीद करते हैं कि जुलाई के फर्स्ट वीक में जारी होगा बीएससी थर्ड ईयर के बच्चों का। उसके बाद बीएससी सेकेंड ईयर और बीएससी फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आएगा। ये अमूमन 15 जुलाई के पहले पहले आउट हो जाएगा सारा रिजल्ट। फिर बीए थर्ड ईयर वाले बच्चों की बारी है। बीए थर्ड ईयर का जो रिजल्ट है, लगभग ये रिजल्ट आने की उम्मीद है बीस से लेकर के 25 जुलाई के बीच में, और जुलाई लास्ट तक रिजल्ट आएगा बीए सेकेंड ईयर के बच्चों का। थर्ड ईयर का रिजल्ट जल्दी निकालेंगे क्योंकि नया सेशन भी स्टार्ट करना है। विश्वविद्यालय की काउंसलिंग के पहले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का जब एंट्रेंस चार तारीख को खत्म होगा, फिर इसका रिजल्ट भी आएगा दस दस दिन में, फिर 15 से 20 ट्वेंटी के पहले पहले आपका थर्ड ईयर का रिजल्ट आ जाएगा। बीए थर्ड ईयर का रिजल्ट आप जारी कर देंगे 20 जुलाई के पहले। फिर सेकेंड ईयर की बारी है बीए सेकेंड ईयर की, जुलाई लास्ट में रिजल्ट जा सकता है और जुलाई लास्ट तक सब बच्चों का रिजल्ट आ जाएगा, बीए फर्स्ट ईयर का भी, बीए सेकेंड ईयर का भी।
तो जुलाई तक आपको पूरा वेट करना होगा, क्योंकि कॉपियाँ चेक हो चुकी हैं। अब बहुत दिक्कत नहीं है, लेकिन रिज़ल्ट को बनाने में, मार्कशीट की छपाई करने में, ये सारे प्रोसेस में थोड़ा डिले हो सकता है। बाकी आप वेट करते रहिए, बहुत एग्जैक्ट जानकारी नहीं मिल पाती है। हम प्रिडिक्ट करें कि रिज़ल्ट कल आ जाए, बोल दें आपसे, और रिज़ल्ट ना आए तो बाद में आप मुझे ही दोषी कहते हैं। भले ही हमने कितना आपको गेस्ट पेपर दिया हो, कितना भी आपके लिए मैंने अच्छे अच्छे वीडियो बनाए हो, कितना आपकी मैंने मदद की हो, लेकिन वो सारी चीजें एक ही बार में सब खत्म हो जाती हैं, क्योंकि वहाँ पे न्यूज़ गलत हो गई तो फिर आप उल्टा बोलेंगे हमको। वो तो इंसान की फितरत में ही है कि इंसान का स्वार्थ पूरा होने के बाद इंसान बोलता है। खैर, मैं तब भी वीडियो बनाऊँगा क्योंकि मेरा वीडियो बनाना काम है, आपको सूचना देना काम है। सवाल ये खड़ा होता है कि नया सेशन हमारा कब से स्टार्ट होगा। देखिए, आप थर्ड ईयर के बच्चे निकल जाएँगे, वो पीजी में अपना एडमिशन लेंगे, उनके लिए परेशान नहीं होना है। जो थर्ड ईयर में जाएँगे विद्यार्थी, उनका जब रिज़ल्ट आ जाएगा तो सब्जेक्ट ड्रॉप का प्रोसेस होगा। चाहे बीए के बच्चे सब्जेक्ट ये ड्रॉप करते हैं अपना, वो सब्जेक्ट ड्रॉप का प्रोसेस होगा। शायद बीएससी के बच्चे भी एक आध सब्जेक्ट छोड़ते हैं, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। तो सब्जेक्ट ड्रॉप का जब प्रोसेस होगा तो उसके बाद फिर लगभग ट्वेंटी जुलाई तक आपका जब रिज़ल्ट आएगा बीए थर्ड ईयर का, फिर सब्जेक्ट ड्रॉप का प्रोसेस होगा। तो आपका जो सेशन है नया, वो हो सकता है अगस्त में स्टार्ट हो। आठ जुलाई से विश्वविद्यालय खुल रहा है, विश्वविद्यालय में सारे काम धाम स्टार्ट हो जाएँगे। सेमेस्टर वालों का रिज़ल्ट भी आ चुका है, तो हो सकता है पीजी की क्लासेज पहले स्टार्ट करें, यूजी वालों की क्लासेस थोड़ा डिले स्टार्ट करें, क्योंकि आपका रिज़ल्ट आने के बाद ही आपका क्लासेज स्टार्ट होगा। लेकिन पिछली बार ऐसा किया गया था कि रिज़ल्ट लेट आया था, आपकी क्लासेज पहले स्टार्ट हो गई थी, तो बहुत बच्चे जो बाद में बैक वैक आया था तो वो फिर क्लास करना ही छोड़ दिया। तो रजिस्ट्रार सर के ऑफ़िस से जब सूचना आएगी, लगभग नया सेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा जुलाई के सेकेंड वीक या थर्ड वीक से। आपके सबकी जो क्लासेज हैं वो रेगुलर हो सकता है कि अगस्त में स्टार्ट हो। तो विश्वविद्यालय का इधर नया सेशन भी स्टार्ट होगा, साथ ही साथ रिज़ल्ट भी आएँगे, एंट्रेंस का एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो रहा है, तो हो सकता है कि अगस्त के फ़र्स्ट वीक में आपका सेशन स्टार्ट हो या जुलाई के लास्ट वीक में आपका सेशन स्टार्ट हो, तो आप सभी क्लासेज स्टार्ट होना शुरू हो जाएँगी। वही अब इस तरह बाँध लीजिए, बाकी अब बैठने का समय नहीं है, तैयारी करने का समय है, क्योंकि हम उस फ़ेज़ में हैं, इतना कंपटीशन इतना हाई लेवल का है कि हम सब बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो अब पढ़िए ना, एनसीईआरटी पढ़िए, घर बैठे बैठे हैं कितना दिन छुट्टियाँ मनाएँगे। तो जो बच्चे आना चाहते हैं वो अब आ जाइए। कोचिंग वोचिंग अगर आप करना चाहते हैं सिविल सर्विसेज़ की या किसी और परीक्षा की, एसएससी की, बैंक की, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं, लॉ की अगर तैयारी कर रहे हैं, पीसीएसजे की तैयारी करें, तो आप अपने घर से आ जाइए और शांति से आप पढ़ना, कोचिंग स्टार्ट करना शुरू कर दीजिए। अगर आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो ऑनलाइन पढ़िए, ऑफलाइन अगर आपको लेनी है तो आप जल्दी से जल्दी आके ज्वाइन कर लीजिए और अपनी पढ़ाई को आप कंटिन्यू करना स्टार्ट कर दीजिए। बाकी ये जानकारी थी, ये सूचना थी। जब भी कोई अपडेट आती है तो सबसे अच्छी, सबसे सटीक जानकारी मैं आपको देता हूँ, वो देता रहूँगा। आपका हमारे साथ ऐसा ही बना रहे, आपका प्यार और स्नेह अभिनव द्विवेदी पर ऐसे ही बना रहे। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत thank you, thank you.